तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका Technical Work यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Wall Fan के फोर वायर का कनेक्शन करने वाले हैं, वो भी थ्री स्पीड स्विच के साथ। बहुत ही ईजी कनेक्शन है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आपको ये चार तार दिखाई दे रहे हैं, अलग अलग कलर के होते हैं, हमें इसे चेक करना है। ये जो वायर आ रही है ये इसके मोटर के अंदर से आ रही है। जैसे कि यहाँ पर आपको दिखाता हूँ मैं, यहाँ पर जो ये वायर दिखाई दे रही है ये इस मोटर के अंदर से आई है और इसी के साथ में एक और वायर बाहर निकली है जो कि कैपेसिटर के साथ कनेक्ट हो रखी है। कैपेसिटर की जो रेटिंग है 1.2 माइक्रोफैराड की है और यहाँ पर जो ये फ़ैन है वो उषा कंपनी का है। अगर आपका Wall Fan अलग कंपनी का है तो उससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो कनेक्शन होते हैं वो सेम ही होते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इन वायरों को चेक करना है। और जैसे कि मैंने बताया था ये चार तार है वो इसकी मोटर से आई हुई है और इसी के साथ में जो मेन सप्लाई की वायर है, यहाँ पर ये वायर जो दिख रही है आपको, ये मेन सप्लाई की वायर है, इसमें एक फेस और न्यूट्रल सप्लाई चाहिए इस फ़ैन को चालू करने के लिए। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पर इस वायर को चेक कर लेते हैं। यहाँ पर कौन सी कॉमन की वायर है और कौन सी लो स्पीड की वायर है और कौन सी मीडियम स्पीड की है और कौन सी हाई स्पीड की है। तो यहाँ पर मैंने एक्सटेंशन बोर्ड ले लिया इसे चेक करने के लिए। इसी के साथ हमें सीरीज टेस्ट लैम्प बनाना है इसे चेक करने के लिए। सीरीज टेस्ट लैम्प बनाने के लिए मैंने होल्डर और बल्ब ले रखा है। इसी के साथ इसमें वायर इस टाइप से कनेक्ट कर लेना है। इस टाइप से इसे आप बना के घर पे रख सकते हैं, कभी भी काम आ सकता है, किसी मोटर को आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर सीरीज टेस्ट लैम्प बनाने के लिए हमें क्या करना है, दोनों में से किसी भी एक तार को बीच में से काट लेना है। तो यहाँ पर मैं पीले वाले तार को बीच में से काट लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर पीले वाले वायर को मैंने बीच में से काट दिया है और इसे छील लेते हैं। तो हमारा जो एक हिस्सा है वो छील लिया है मैंने और जो दूसरा हिस्सा जो कटा हुआ था उसको भी छील लेते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा सीरीज टेस्ट लैम्प बन चुका है। इस टाइप से हम आ, किसी भी एक वायर को बीच में से काट लेंगे तो हमारा सीरीज टेस्ट लैम्प बन जाएगा। तो अब हम इसे चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं इसकी सप्लाई को कनेक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसकी वायर को कनेक्ट कर लिया है। एक बार चेक करते हैं। तो देखिए जैसे ही मैं टच करता हूँ तो जो बल्ब हमारा वो जल रहा है। तो हमारे जो सीरीज टेस्ट लैम्प है वो वर्क कर रहा है। इस सीरीज टेस्ट लैम्प को बना के आप घर पे रख सकते हैं, किसी मोटर को कभी भी चेक कर सकते हैं, किसी भी तार को चेक कर सकते हैं, वो तार ख़राब तो नहीं है। तो चलिए यहाँ पर हम इस वायर को चेक करते हैं। तो देखिए यहाँ पर चार तार है, इसे हमें एक एक करके चेक करना है। सबसे पहले हमें क्या करना है, किसी भी दो वायर पे सीरीज टेस्ट लैम्प के वायर को लगाना है। देखिए ऑरेंज और मैंने ग्रे पे लगाया तो जो बल्ब है काफ़ी तेज़ जल रहा है। अब हम इस ऑरेंज वाले वायर और इस ब्लू वाले वायर पे सीरीज टेस्ट लैम्प की वायर को लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो बल्ब है वो काफ़ी कम जल रहा है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर ऑरेंज वाले वायर और रेड वाले वायर पे लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो बल्ब है काफ़ी तेज़ जल रहा है। एक बार और चेक करके दिखाता हूँ। तो दोनों वायर पे चेक करते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो बल्ब है काफ़ी तेज़ जल रहा है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर ये ग्रे वाले वायर और ब्लू वाले वायर पे लगाते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो बल्ब है काफ़ी कम जल रहा है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर ग्रे वाले वायर और रेड वाले वायर पे लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो बल्ब है काफ़ी तेज़ जल रहा है।
और इसी के साथ में लास्ट जो वायर बची हुई है, हमें क्या करना है, इस ब्लू वाले वायर और रेड वाले वायर के साथ इसे चेक करना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने दोनों वायर पे लगाया, तो देखिए जो बल्ब है हमारा काफ़ी कम जल रहा है। तो हमने ये देखा, जब भी हमने इस ब्लू वाले वायर के साथ किसी भी वायर को टच किया तो क्या हमारा जो बल्ब है काफ़ी कम जल रहा था। इसका मतलब जो ब्लू वाली वायर है यहाँ पर कॉमन की वायर है। इसके अलावा जो तीन वायर बची है हमारी, एक लो स्पीड, एक मीडियम स्पीड, एक हाई स्पीड की है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पर जो कॉमन वाली वायर है उसका कनेक्शन करना है। तो यहाँ पर मैं सीरीज टेस्ट लैम्प के वायर को यहाँ पर निकाल देता हूँ। इसके बाद हमें ये करना है, मेन सप्लाई की किसी भी एक वायर को हमें इस कॉमन वाले वायर के साथ कनेक्ट कर लेना है, जो कि ब्लू वाली वायर थी। तो यहाँ पर मैंने मेन सप्लाई की ब्लू वायर और ये कॉमन वाली वायर जो मोटर से आई थी इसको एक साथ मैंने कनेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पर जो हमारी मेन सप्लाई की एक वायर थी वो यहाँ पर कॉमन वाले वायर के साथ कनेक्ट हो चुकी है। इसके अलावा यहाँ पर थ्री स्पीड की तीन वायर बची हुई है, जिसमें से एक लो स्पीड की, एक मीडियम स्पीड की, एक हाई स्पीड की है। इसके बाद हमें Wall Fan के वायर को कनेक्ट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने सप्लाई को कनेक्ट कर दिया। यहाँ पर एक मैंने वायर का टुकड़ा ले लिया इसे चेक करने के लिए। तो यहाँ पर एक वायर तो हमारी कनेक्ट हो रखी है कॉमन वाली वायर के साथ। हमें क्या करना है, इस वायर के टुकड़े से हमें क्या करना है, मेन सप्लाई की जो दूसरी वायर है उस पर एक वायर लगाते हैं। और यहाँ पर आ, मैंने ऑरेंज वाले वायर पर लगाया। देखिए जो फ़ैन हमारा वो यहाँ पर मीडियम स्पीड में चल रहा है। इसी के साथ हमें इस रेड वाले वायर मेन सप्लाई की वायर को ऊपर और जो यहाँ पर ग्रे वाली वायर है इस पर कनेक्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो फ़ैन की स्पीड है वो यहाँ पर कम है पहले से। तो यहाँ पर जो फ़ैन की स्पीड है वो लो है। यहाँ पर हमें फिर दोबारा इस मेन सप्लाई की एक वायर और रेड वाली वायर पर लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो Wall Fan चल रहा है हमारा वो काफ़ी तेज़ स्पीड में चल रहा है। इसी तरह आपको भी एक एक करके तीनों वायर को चेक करना है, किस पे हाई स्पीड है, किस पे लो स्पीड है, किस पे मीडियम स्पीड है। आपको अंदाज़ा लग जाएगा जब भी आप चेक करेंगे। तो इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर इन वायरों को आइडेंटिफाई करके हमें इसका कनेक्शन करना है इस थ्री स्पीड स्विच के साथ। तो यहाँ पर जो पहला वाला यहाँ पर जो पॉइंट दे रखा है, यहाँ पर एल लिखा होता है। यहाँ पर हमें क्या करना होता है, मेन सप्लाई की वायर कनेक्ट करनी होती है। देखिए यहाँ पर मैंने मेन सप्लाई की जो एक वायर बची थी उसे यहाँ पर एल वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया है। अब हमारा जो मेन सप्लाई की दोनों वायर कनेक्ट हो चुकी है। इसके अलावा हमारी ये तीन वायर बची है जो कि थ्री स्पीड स्विच की है। तो यहाँ पर जो ग्रे वाली वायर है वो एक नंबर टर्मिनल पे कनेक्ट होती है, जो कि यहाँ पर लो स्पीड के लिए हमने चेक किया था। तो देखिए लो स्पीड वाली वायर को मैंने एक नंबर वायर टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया। और जो यहाँ पर ऑरेंज वाली वायर थी यहाँ पर मीडियम स्पीड के लिए थी, तो यहाँ पर मैंने इसे दो नंबर टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया है। और यहाँ पर जो रेड वाली वायर थी यहाँ पर हाई स्पीड के लिए थी, यहाँ पर मैंने तीन नंबर टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया है। तो इसी तरह आपको भी वायरों को कनेक्ट करना है। जो लो स्पीड वाली वायर है उसे एक एक नंबर टर्मिनल पे, और जो मीडियम वाली है उसे दो नंबर पे, और जो हाई स्पीड वाली वायर है उसे तीन नंबर टर्मिनल पे इसे लगा देना है। और यहाँ पर मेन सप्लाई की वायर एल वायर टर्मिनल पे कनेक्ट कर देना है। इसी तरह आपका जो इसका कनेक्शन है वो कंप्लीट हो चुका है।
तो चलिए अब इसे चला के चेक कर लेते हैं। तो देखिए इसके प्लग को मैंने लगा दिया है। अब इसे पहले एक नंबर पे चलाते हैं। तो देखिए जैसे मैंने एक नंबर पे किया, जो हमारा फ़ैन है वो लो स्पीड में चल रहा है, जिस पे हमने एक नंबर पे ग्रे वाली वायर कनेक्ट करी थी। अब हम इसे मीडियम में चला के चेक करते हैं। इसे दो नंबर पे करता हूँ। तो देखिए यहाँ पर इसे दो नंबर पे करने पे हमारा जो स्पीड है क्या आता है। तो देखिए मैंने दो नंबर पे कर दिया, जो इसकी स्पीड है वो मीडियम हो चुकी है, जिस पे हमने ऑरेंज वाली वायर कनेक्ट की थी। अब इसे मैंने तीसरे नंबर पे की है। देखिए यहाँ पर जो इसकी स्पीड है और भी बढ़ गई है, जो कि हमने रेड वाली वायर तीसरे नंबर पर टर्मिनल पे कनेक्ट की थी। तो इसी तरह आपको भी अपने Wall Fan के 4 वायर के कनेक्शन 3 स्पीड स्विच के साथ करना है। अगर आपको कनेक्शन करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।